नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है बालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करने करेंगे दिनांक 4 दिसंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है शनिवार का है। आज अमावस का दिन है और नक्षत्र अनुराधा है, योग सुकर्मा है। दिन का जो करण है वह नाग है और जो रात का करण है वह किस्तु है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह छह बजकर तिरपन मिनट से लेकर आठ बजकर चौदह मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर तिरपन मिनट से लेकर बारह बजकर इकतालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा सुबह नौ बजकर पैंतीस मिनट से लेकर दस बजकर छप्पन मिनट तक और यमगंड काल दोपहर एक बजकर अड़तीस मिनट से लेकर दो बजकर उनसठ मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण कार्य या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन वृश्चिक राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा रवि और बुध के साथ युति योग करने जा रहा है, नेपच्यून के साथ केंद्र योग करने जा रहा है जा रहा है। उसी प्रकार शनि के साथ लाभ योग भी करने जा रहा है। आज के दिन रवि और केतु की युति भी होने जा रही है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है अमावस का है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के दिन आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील कर सकते हो। जो भी महत्वपूर्ण काम है आज के दिन आरंभ बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ केतु की युति होने जा रही है। ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और अशुभ फलदायी योग है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो मिसअंडरस्टैंडिंग होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बनते हैं। इस पर ध्यान दीजिए। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो या फिर आज के दिन ऐसे किसी भी प्रकार के या फिर आने वाले दो से तीन दिन में यह जो ग्रह योग इसका प्रभाव देखा जाएगा, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के दिन आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेस फील कर सकते हो।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है, तो ध्यान रखिए ये बात जान लेना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय या फिर डॉक्यूमेंटेशन के बारे में अगर कोई भी काम है वह बिल्कुल भी बिल्कुल भी नहीं करना। उसी प्रकार आज के दिन यात्रा भी नहीं करना। जिस विषय के विषय को लेकर आप यात्रा करोगे, जिस हेतु से लेकर आप यात्रा करोगे, वो जो आपकी वजह है वो पूरी नहीं हो पाएगी। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ केतु की युति भी होने जा रही है। यह ग्रह योग काफी ज्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकते हैं, खास करके मिसअंडरस्टैंडिंग होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। उसी प्रकार आपके घर के जो पुरुष वर्ग होंगे उनके स्वास्थ्य के बारे में भी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आने वाले दो से तीन दिनों में आप अनुभव कर सकते हो, तो थोड़ा सा सजग रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर की जो परिस्थिति है थोड़ी अलग से साबित हो सकती है। आपको सेहत के ऊपर भी ध्यान देना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ वहीं पर स्थित केतु की युति भी होने जा रही है। यह ग्रह योग काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आने वाले दो से तीन दिनों में सेहत के ऊपर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो, वहाँ पर के जो वरिष्ठ होंगे उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आप में थोड़ा सा प्रॉब्लम आप महसूस कर सकते हो। लो ऑफ कॉन्फिडेंस भी देखा जाएगा। आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंटेशन के बारे में काम है या फिर किसी को कोई कमिटमेंट करनी है, प्रोमिसेस करनी है, बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि यह जो ग्रह योग है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और अशुभ फलदायी भी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है, वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहां पर थोड़ा छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन आ सकते हैं। आज के दिन आपको कुछ लाभ भी हो सकते हैं, लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम बिल्कुल भी आरंभ नहीं करना। उसी प्रकार आपके पंचम भाव में रवि और केतु की युति होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो बड़े ट्रेड या फिर रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है और उसी के चलते आपकी जो रिलेशनशिप है वो खतरे में भी आ सकती है। तो ध्यान रखिए, ये बातें जान लेना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके षष्ठ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहे हैं। तो घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। घर के लोगों की जो मांगे हैं वो पूरी न होने के कारण आपसे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है। आज के दिन आप थोड़ा आराम करना पसंद करोगे, लेकिन आराम आपको नहीं मिलेगा, थोड़ा स्ट्रेस बना रहेगा। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में रवि और केतु की युति भी होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिन में स्ट्रेस लेवल काफ़ी ज़्यादा बना रहेगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ आप आपकी आने वाले दो से तीन दिनों में नहीं जमेगी। अगर आपने किसी से लोन लिया है तो उसके संदर्भ में स्ट्रेस आपको आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी ज़्यादा देखना पड़ सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपका बिजी डे साबित होगा। घूमना फिरना हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। उसी प्रकार आपके तृतीय भाव में रवि और बुध, रवि और केतु की युति होने जा रही है। यह ग्रह योग बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और अशुभ फलदायी भी साबित होगा। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आपका विवाह हुआ है तो वैवाहिक जो जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम हो सकती है, उनके सेहत के बारे में भी प्रॉब्लम हो सकती है। यदि इसके पहले आपने रिस्क में जाके कोई काम किया है तो उसका खामियाजा भी आने वाले दो से तीन दिनों में आपको भुगतना पड़ सकता है। तो ध्यान रखिए, अगर वैसी कोई बात होती है तो चौकन्ना नहीं रहे, चौकन्ना रहिए, क्योंकि ये जो बात है दो तीन चार, दो तीन दिनों में नॉर्मल भी हो जाएगी, लेकिन इन दो तीन दिनों में थोड़ा सा आपको सब्र से काम लेना होगा, क्योंकि आपकी जो राशि है वो स्ट्रेस काफ़ी जल्दी से ले लेती है। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। तो आज के दिन आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ अच्छी बातें भी हो सकते हैं, लेकिन आज के दिन आप किसी भी प्रकार के बड़े निर्णय नहीं लेना।
उसी प्रकार आपके द्वितीय भाव में रवि और केतु की युति भी होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिनों में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण जो इन्वेस्टमेंट है या फिर खर्चे हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना। आपके जो मित्र परिवार है, जो आपके मित्र परिवार में जो मित्र काफ़ी ज़्यादा फेमस है, उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपकी जो फ्रेंडशिप है वो खतरे में आ सकती है, काफ़ी दरार उसमें पड़ सकती है और वो वजह मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से ही होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। तो थोड़ा सा इस चीज़ पर ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित रवि और बुध के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा स्ट्रेसफुल साबित हो सकता है। हालांकि आज के दिन आपके मन में काफ़ी ज़्यादा योजनाएं होंगी, लेकिन उसके ऊपर डिसीजन बिल्कुल भी नहीं लेना। आज के दिन थोड़ा सा प्रेशर भी आप सहन कर सकते हो या या फिर थोड़ा प्रेशर में आप आ सकते हो। आप ही के राशि में रवि और केतु की युति होने जा रही है। ये जो ग्रह योग है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। ये बात काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी क्योंकि आने वाले दो से तीन दिनों में जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उसके संदर्भ में कुछ प्रश्न चिन्ह लग सकते हैं, क्योंकि इसके पहले अगर आपने कोई गलत डिसीजन लिए थे या फिर रिस्क में जाके अगर कोई डिसीजन लिए थे तो उसके जो परिणाम है वो आने वाले दो से तीन दिनों में आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार आगे जाके आपके करियर के बारे में क्या किया जा सकता है उसके संदर्भ में भी स्ट्रेस आपको आ सकता है और वो जो स्ट्रेस है वो आने वाले दो से तीन दिनों में बना रहेगा। इसकी वजह से आपका जो कॉन्फिडेंस है वो भी थोड़ा हिल सकता है या फिर उसमें भी थोड़ी कम आ, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो कम आका जा सकता है। तो ध्यान रखिए, थोड़ा सा दो से तीन दिनों तक आपको अपने पर थोड़ा सा कंट्रोल रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वही पर स्थित रवि और बुध के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल दिन आपका आज का हो सकता है और वो जो स्ट्रेस है वो आपके हेल्थ से रिलेट करने वाला ज़्यादा होगा। इसके तो ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिए। अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। उसी प्रकार आपके व्यय भाव में रवि और केतु की युति भी होने जा रही है। आने वाले दो से तीन दिन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में बीत सकते हैं। अगर आपके सामने किसी भी प्रकार के निर्णय लेने हैं जो कि जिसकी वजह से आपकी जो पूरी लाइफ है वो टर्न हो सकती है, तो उस प्रकार के निर्णय आने वाले दो से तीन दिनों में बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर लेते हो तो उसमें आपके जो निर्णय है वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। तो ये जो बातें हैं ध्यान में रखना, क्योंकि यह जो अमावस आपके व्यय भाव में होने जा रही है वो आपको स्ट्रेस लेवल काफ़ी मायनों में दे सकती है।
इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ ये चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ ये चंद्रमा युति योग या चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो अगर आपका विवाह हुआ है तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। आज के दिन सेहत के ऊपर ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा, ये बात ध्यान में लीजिए। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में रवि और रवि और केतु की युति भी होने जा रही है। तो अगर आप किसी स्वास्थ्य के बारे में, किसी व्याधि से अगर आप पीड़ित हैं तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए थोड़े से डेंजरस हो सकते हैं। उसके कुछ लक्षण आपको दिखाई दे सकते हैं। अगर किसी भी प्रकार के लक्षण आपको दिखाई देते हैं तो तुरंत उसके ऊपर काम कीजिए, क्योंकि वो जो लक्षण है काफ़ी बढ़ सकते हैं। तो ध्यान में रखिए स्वास्थ्य के बारे में और आपके रिलेशनशिप के बारे में आने वाले दो से तीन दिन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र है, अगर आप नौकरी करते हैं या फिर व्यवसाय करते हैं, उसके संदर्भ में कुछ स्ट्रेस या फिर टेंशन आज आपको आ सकते हैं। तो ध्यान रखिए, ये बात जानना ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके दशम भाव में रवि और केतु की युति होने जा रही है। तो ये बात, ये जो पर्टिकुलर योग है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आपका विवाह हुआ है तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपका मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से काफ़ी ज़्यादा बात बिगड़ सकती है। आपकी जो रिलेशनशिप है वो भी खतरे में आ सकती है और मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से यह बातें काफ़ी आगे तक जा सकती है। तो ध्यान रखिए, अगर ऐसी कोई बात होती है तो खुद पर संयम रखना और उसके संदर्भ में जो भी बातें हैं वो तीन चार दिनों के बाद अगर आप करते हो तो उसमें से कोई हल निकल के आ सकता है। लेकिन ये जो दो से तीन दिन है रिलेशनशिप के मामले में, खास करके वैवाहिक रिलेशनशिप के मामले में थोड़े से नाजुक नज़र आ रहे हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित रवि और बुध के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है और आपके लाभ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है, वैसे देखा जाए थोड़ा सा आज आप घूमना फिरना पसंद करोगे, कहीं ट्रैवलिंग करना पसंद करोगे, लेकिन आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, ये बात जान लेना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में रवि और केतु की युति भी होने जा रही है। तो आने वाले दो से तीन दिन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित हो गए होंगे। एक तो आपको आपके सेहत के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। उसी प्रकार जहाँ पर आप काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर ऑफिस पॉलिटिक्स जैसी बातें आपके सामने आ सकती है और वह बातें आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल भी साबित हो सकती है। गुप्त शत्रु जिसे हम कहते हैं, उसी प्रकार का कुछ अनुभव आपको आने वाले दो से तीन दिनों में मिल सकता है, तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 4 दिसंबर 2021 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।